मैं है इसलाब उदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहाटाइग्स मुम्रा के रशीत कंपाउंड के पास पापा का नाका है और यहाँ पर बिजली के केबल जो है वो रास्ते पर ही होने की वज़े से एक बड़े खत्रे को दावत दे रहा है वीडियो में आप देख सकेंगे कि रास्ते पर ही टोरेंट पावर का ये केबल पड़ा हुआ है जो रोट पर है इसके उपर से एक डंपर जाने की वज़े से केबल स्पार्क हो गया आग यहां से निकलने लगी ऐसे में बारिश का मौसम भी आने वाला है और रास्ते पर अगर ये केबल इसी तरह से रहा तो इसी वज़े से किसी का पैर अगर इस पर पड़ा तो एक बड़ा हादसा हो सकता है और हादसा हुआ तो इसके जिम्मेदारी कौन लेगा अस्थानिये लोगों का कहना है कि जब ये केबल लगाया जा रहा था उसी वक्त कहा गया था किसे अंडर ग्राउंड कर दिया जाया मगर लापरवाही बरतते हुए इसे उपर ही छोड़ दिया गया है और आज इसके उपर से एक गाड़ी जाने की वज़े से ये केबल स्पार्क हुआ और इसमें से आग निकलने लगी थी बारिश में भी अगर इसी तरह से रहा कभी किसी का पैर पड़ा तो एक बड़ा हादसा यहां हो सकता है आप देखेंगे तस्वीर में कि यहां आसपास में जो गटर है उसके धकन भी खुले हुए है इससे में मनपा अजिकारियों को भी ध्यान देना चाहिए कि बारिश का महीना आने वाला है कोई भी पानी भरने की वज़े से राफ्तों पर इसमें खुले हुए गटर में गिर सकता है बड़ा हास्था हो सकता है कि इसके पहले ही यहां पर धकन भी लगा दिया जाए मगर देखने वाली बात यह है कि क्या इन खुले केबलों को आने वाले समय में अंडर ग्राउंड कर दिया जाएगा इन गटर खुले हुए धकनों को जो है यहां पर धकन लगा दिया जाएगा या फिर किसी अन्होनी का इंतिजार किया जाएगा है है यह 2 दिन पहले टोरेंट वालोंने केबल बना ли या पर य छोड़ा है केबल उन में तोसिंट हना है हां मदें अभि आनन्हों में अभी इंदर अग लग गई है अब भी थेखो यहां पर आग लगीए अब यह गाड़ी भी यहां पर घुजग गए और केकर च्क है पर ऊपर ही छोड़ है टोरेंट वाल होलाने अब भी इसके इंदर यहां पर यह भी आग लेगे अ लगए भी यहां पर पुरा आग निर्ट ला है यह से कि जव neutr